हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं PNB के शेयर के बारे में। तो यहाँ पे आप देखेंगे 27.75 पे शेयर ने अपनी क्लोजिंग दी है, पाँच पैसे शेयर बढ़ा है, 0.18% शेयर में आपको इंक्रीज देखने को मिला है। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरी बात करेंगे यहाँ पे PNB के ऊपर कि आपको PNB में और तेज़ी देखने को मिल सकती है कि शेयर में यहाँ पे गिरावट आएगी, तो आप वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो दोस्तों अगर PNB की बात करें यहाँ पे, तो PNB में एक लगातार गिरावट सी आती जा रही है। लेकिन अगर पिछले पाँच दिन की बात करूँ यहाँ पे, तो पिछले पाँच दिन में शेयर ने तेज़ी दिखाने की कोशिश की है और करीबन शेयर 3.74% बढ़ा है। अब यहाँ पे अगर मैं पिछले एक महीने का यहाँ पे आप अगर सिनेरियो देखेंगे तो एक महीने के अंदर जितनी गिरावट PNB में आई है वो काफ़ी ज़्यादा हो गई है, क्योंकि देखिए शेयर एक तो 30 के नीचे मूवमेंट दे रहा है, अभी 30 के नीचे ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे देखिए शेयर जैसे 28 29 के आसपास आता है शेयर में रेजिस्टेंस क्रॉस नहीं हो पाते हैं और शेयर फिर वहाँ से वापस से गिरावट दिखा देता है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ शेयर अगर आगे निकलेगा तो ही तेज़ी देखने को मिलेगी। आप देखेंगे पिछले हफ्ते, इस हफ्ते आप कह सकते हैं मार्केट में कितनी अच्छी तेज़ी थी और यहाँ पे बैंक निफ्टी ने जिस तरीके से प्रदर्शन दिखाया था वो काफ़ी ज़्यादा शानदार था। लेकिन देखिए PNB ने कोई इतना ज़्यादा खास यहाँ पे मूवमेंट नहीं दिखाया। लेकिन यहाँ पे देखिए शेयर के अंदर आपको मूवमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि देखिए अभी इंपॉर्टेंट जोन पे चल रहा है शेयर। अब मैं अगर आपको लास्ट डे का ट्रेड दिखाए तो लास्ट डे में शेयर ने बिल्कुल अपने लोएस्ट पॉइंट पे आके क्लोजिंग दी है 27.75, लेकिन आप देखेंगे शेयर ने 28.20 तक गया था। बट जैसे 28.20 गया उसके बाद देखेंगे आप लगातार गिरावट आती गई शेयर के अंदर और आप देखिए शेयर बिल्कुल डाउन पे आके बंद हो चुका है। तो यहाँ पर आप समझ लीजिए अपने 28.20 इसका जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है अगर ब्रेक होगा तो यहाँ पे तेज़ी आपको देखने को मिलेगी PNB के अंदर। अब यहाँ पे दोस्तों देख लेते हैं PNB के इंपॉर्टेंट टेक्निकल्स क्या कह रहे हैं। सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों बाइंग चल रही है कि सेलिंग शेयर के अंदर। अगर यहाँ पे आप देखते हैं टेक्निकल्स, तो टेक्निकल्स में आप देखेंगे शेयर में अभी आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। बट आखिरी मिनट पे क्या हुआ है, आखिरी मिनट में स्ट्रॉन्ग सेलिंग देखने को मिल रही है। 18 सेल 1 बाय, ऑसिलेटर्स ने 2 sell 1 buy, moving averages 0 buy and 16 sell. तो यहाँ पे आप देखेंगे शेयर में अभी स्ट्रॉन्ग सेलिंग दिख रही है और यहाँ पे शेयर वैसे डाउनवर्ड्स जा रहा है। और अगर इतनी सेलिंग चलेगी तो देखिए शेयर में आपको ऊपर का जोन या फिर ऊपर तेज़ी देखने में बहुत मुश्किल होगी कि देखिए शेयर अगर ऊपर ऐसे नहीं जाएगा तो यहाँ पे गिरावट बढ़ती जाएगी और शेयर में डाउनफॉल और भी ज़्यादा देखने को मिल सकता है। लेकिन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस से और स्टॉप लॉस या फिर सपोर्ट से अगर शेयर उठ जाता है तो देखिए वापस से तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्या होंगे शेयर के, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात कर लेते हैं शेयर के बारे में। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट देखेंगे शेयर का तो 26.25 और 27, अब ये दो इतने इंपॉर्टेंट सपोर्ट है शेयर के, देखिए इन लेवल से अगर टूटता है तो 27 और 26.25, अब समझ लीजिए अगर 27 से शेयर वापस से ऊपर चल जाता है, क्योंकि ये अगर इंपॉर्टेंट सपोर्ट टूटते हैं तो देखिए बेस नहीं मिलेगा शेयर को और फिर वो गिरता ही जाएगा। आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों कि PNB के अंदर जैसे ही 30 का लेवल टूटा, यहाँ पे शेयर में आपको लगातार गिरावट होती हुई देखने को मिल गई। आप देखेंगे शेयर पहले 32 31 के आसपास कंसोलिडेट होता था, लेकिन देखिए जैसे 31 30 का इसका सपोर्ट टूटा, फिर शेयर डायरेक्ट आपको 26 27 के आसपास मिलना चालू हो गया। तो यहाँ पे आपको देखिए समझना है कि अगर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे शेयर उठ जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर ये सपोर्ट्स ब्रेक हो जाएंगे तो फिर शेयर में आपको गिरावट होती हुई देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे शेयर गिरता जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप समझ लीजिए 27 is the most important support for share. अगर यहाँ से उठ जाता है तो वापस से तेज़ी का रुख कायम हो सकता है, लेकिन अगर यहाँ पे नहीं टिकता है तो फिर 26.25 सेकेंड है, ये लेवल भी अगर नहीं हुआ इसका अगर ब्रेक हो जाता है तो फिर यहाँ पे आपको गिरावट ज़रूर देखने को मिलेगी शेयर के अंदर। ऊपर के लेवल्स की बात करें तो देखिए अभी आप देखेंगे 28.20 से एक आपको शेयर में गिरावट देखने को मिली, तो 28.20 will be the first important resistance. यहाँ पर 28.10 दे रखा है, तो अब आप समझ लीजिए 28-20 इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ से शेयर उठ जाता है तो यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल जाएगी, लेकिन गिरावट होगी तो फिर 28.50 और फिर 29.25। तो ये दो रेजिस्टेंस है दोस्तों शेयर की, अगर ये दोनों अगर पार हो जाते हैं तो आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगी, अगर गिरावट होगी तो इन लेवल से ही गिरावट होगी, क्योंकि देखिए रेजिस्टेंस अगर पार नहीं होगा तो शेयर में गिरावट आएगी ज़रूर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा। Thank you friends for watching this video.